हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RAHUL KI PATHSHALA में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं रिमझिम कक्षा-5 का आठवां पाठ, VE DIN BHI KYA DIN THE की पार्ट 3 वीडियो। पहले पार्ट में हमने शब्दार्थ जाना, सेकंड पार्ट में हमने इस पार्ट को पढ़ा और सारांश जाना। अब इस पार्ट में हम इसके जो NCERT टेक्स्ट बुक में प्रश्न उत्तर दिए गए हैं वो और जो अभ्यास कार्य दिया गया है वो हम यहाँ करेंगे। चलिए मेरे साथ शुरू करते हैं। पहला हेडिंग यहाँ पर आता है सोचो। प्रश्न 1, कुम्मी के हाथ जो किताब आई थी वह कब छपी होगी? तो मैं आपको बता दूँ, ये वीडियो देखने से पहले आप पार्ट 1 और 2 वीडियो देखिएगा, जिससे आपको प्रश्नों के उत्तर देने में हेल्प मिले। हालाँकि यहाँ आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएँगे, लेकिन हमें बहुत खुशी होगी जब आप अपनी समझ से उत्तर देंगे। उत्तर देख लेते हैं। उत्तर 1, कुम्मी के हाथ जो किताब आई वह आज के जमाने की छपी हुई होगी। प्रश्न 2, रोहित ने कहा था कितनी पुस्तकें बेकार हो जाती होंगी। एक बार पढ़ी और फिर बेकार हो गई। क्या सचमुच ऐसा होता है? नहीं, ऐसा नहीं है। हम पुस्तक पढ़ने के बाद अपने भाई बहन या फिर किसी अन्य को दे सकते हैं, जिससे वे इन पुस्तकों को पुनः पढ़ सकते हैं। प्रश्न 3, कागज के पन्नों की किताब और टेलीविजन के पर्दे पर चलने वाली किताब, तुम इनमें से किसको पसंद करोगे और क्यों? देखिए, हो सकता है प्रश्न 2 और प्रश्न 3 दोनों के उत्तर आपके और मेरे भिन्न हो सकते हैं, आपके विचार कुछ और हो सकते हैं, मेरे कुछ और। तो इसीलिए मैं आपको पुनः एक बार बताता हूं कि आपको अपनी समझ से उत्तर देने की कोशिश कीजिए। तो मेरे विचार से तो हम कागज के पन्नों की किताब को पसंद करेंगे, क्योंकि वह हमेशा हमारे पास रहेगी और उसे पढ़ने तथा इधर-उधर ले जाने में भी आसानी रहेगी। ठीक, और शायद ये कहानी सच हो जाए, जो हमने कहानी में पढ़ा है ये सच हो, आने वाले समय में पुस्तकें ना मिले तो हमारी ये पुस्तक ऐसे मिलेगी। ठीक, आगे चलते हैं। प्रश्न 4, तुम कागज पर छपी किताबों से पढ़ते हो, पता करो कि कागज से पहले की छपाई किस किस चीज पर हुआ करती थी। देख लेते हैं। कागज से पहले की छपाई लकड़ी, पत्तों तथा धातु के बने पत्रों पर होती थी।
प्रश्न पांच, तुम मशीन की मदद से पढ़ना चाहोगे या अध्यापक की मदद से? दोनों के पढ़ाने में किस किस तरह की आसानियां और मुश्किलें हैं? वही अपनी समझ से आपको इसका आंसर देना है। देख लेते हैं हमारा आंसर क्या। हम अध्यापक की मदद से पढ़ना चाहेंगे। अध्यापक बच्चों को आसानी से समझा लेते हैं, लेकिन कई बार अध्यापक बच्चों को कुछ विषय नहीं समझा पाते। वहीं मशीन से पढ़ाई में बच्चों को समझने में मुश्किल होगी, लेकिन मशीनी पढ़ाई से सभी विषयों की जानकारी आसानी से प्राप्त की जा सकती है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वे दिन भी क्या दिन थे। बीतते दिनों की प्रशंसा में कही जाने वाली यह बात तुमने कभी न कभी किसी से सुनी है। अपने बीतो, बीते दिनों के बारे में सोचो और बताओ कि उनमें से किस समय के बारे में तुम वे दिन भी क्या दिन थे कहना चाहोगे। सेम आपके लिए इसका आंसर अलग हो सकता है, मेरा आंसर है ये। जब हम छोटे थे तब सभी हमसे बहुत प्यार करते थे। हम माता पिताजी से जो भी कहते थे वे हमारी सभी इच्छाएं पूरी करते थे। उन्हीं दिनों के लिए हमें कहना चाहिए कि वे दिन भी क्या दिन थे। कल, आज और कल। कल मतलब जो बीत गया, यस्टरडे। आज मतलब आज यानी कि टुडे। कल मतलब कल यानी कि आने वाला कल, टुमारो। ठीक, ऐसे। प्रश्न एक, उन्नीस सौ सड़सठ में हिंदी में छपी इस कहानी में कल्पना की गई है कि सालों बाद स्कूल की जगह मशीनें ले लेंगी। तुम भी कल्पना करो कि बहुत सालों बाद ये चीजें कैसी होंगी। यानी कि ये कल जो बीत गया उसके बारे में बात है। ठीक, पेन, घड़ी, टेलीफोन या मोबाइल, टेलीविजन, कोई और चीज के बारे में तुम सोचना चाहो तो ये कैसी होंगी, देख लेते। पेन, ये क्लास के दौरान हमने अपने बच्चों से बातें की थी और उनके बेस पर ही मैंने आंसर लिखे हैं। बहुत सालों बाद पेन ऐसे होंगे कि हम सिर्फ बोलेंगे और वह लिख देगा। घड़ी, बहुत सालों बाद घड़ी कंप्यूटर के माध्यम से चलेगी तथा उनमें सुइयां भी नहीं होंगी।
टेलीफोन या मोबाइल। बहुत सालों बाद टेलीफोन या मोबाइल का आकार काफ़ी छोटा हो जाएगा तथा स्क्रीन फ्लेक्सिबल होगी जिससे फ़ोन टूटेगा नहीं। टेलीविज़न। बहुत सालों बाद टेलीविज़न काफ़ी पतले आकार के आने लगेंगे। यह दीवार पर ही लटकाए जा सकेंगे। रसोई घर का सामान। आने वाले समय में रसोई घर में इस्तेमाल होने वाला सामान काफ़ी आधुनिक होगा। इनमें बहुत सी चीज़ें बिजली से चलने वाली होंगी। प्रश्न दो, नीचे कुछ वस्तुओं के नाम दिए गए हैं। बड़ों से पूछकर पता करो कि 20 साल पहले इनकी कीमत, इनकी क्या कीमत थी और अब इनका कितना दाम है। जैसे आलू, लड्डू, शक्कर, दाल, चावल, दूध। तो जैसे कि मैंने बताया, जो इनके आंसर हैं, मेरे स्टूडेंट्स ने जो मुझे आंसर भेजे हैं उनके बेस पर मैंने लिखे हैं ये आंसर। तो वस्तु 20 साल पहले की कीमत और आज इनका दाम। आलू 20 साल पहले रहे होंगे 50 पैसे से 75 पैसे एक किलोग्राम के, आज 30 से 40 रुपए किलोग्राम है आलू। लड्डू जो छोटा भीम को बहुत पसंद है, 5 से 10 रुपए किलो रहे होंगे आज से 20 साल पहले, और अब देखा जाए तो 200 रुपए से 250 रुपए किलो है। शक्कर 3 से 5 रुपए किलो मिलती थी और अभी 35 से 40 रुपए किलो है। दाल 2 से 3 रुपए किलो मिलती थी, अभी 100 से 150 रुपए किलो है। चावल 3 से 5 रुपए किलो मिला करते थे, अभी 30 से 200 रुपए किलो तक मिलते हैं। दूध 5 से 10 रुपए लीटर मिलता था और अभी 60 से 80 रुपये लीटर तक दूध मिलता है। यहाँ से हम किलोग्राम काट देते हैं, ये गलत हो गया है यहाँ। प्रश्न तीन, आज हमारे कई काम कंप्यूटर की मदद से होते हैं। सोचो और लिखो कि अपने व्यक्तिगत और सार्वजनिक जीवन में हम कंप्यूटर का इस्तेमाल किन-किन उद्देश्यों के लिए करते हैं। तो व्यक्तिगत मतलब पर्सनल और सार्वजनिक मतलब पब्लिक। तो व्यक्तिगत रूप से हम करते हैं मनोरंजन, हिसाब किताब, पढ़ाई लिखाई, विभिन्न तरह की जानकारियां प्राप्त करना और गेम खेलना, ये हमारे पर्सनल काम होते हैं। सार्वजनिक, रेल बस टिकटों की बिक्री में, सार्वजनिक जानकारियां प्राप्त करने में, विभिन्न उद्योगों की जानकारी में, सूचनाएं प्रसारित करने में और बैंकों। ठीक है, अभी चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न, जानकारी देने या लेने के लिए कई तरीके अपनाए जाते हैं।
हम जो कुछ सोचते हैं या महसूस करते हैं, उसे अभिव्यक्त करने या बताने के भी कई ढंग हो सकते हैं। बॉक्स में ऐसे कुछ साधन दिए गए हैं, उनका वर्गीकरण करके नीचे दी गई तालिका में लिखो। वर्गीकरण मतलब उनको अलग अलग करना है। तो यहाँ कुछ शब्द दिए हैं एक एक को हम पढ़ लेते हैं। संदेश, अभिनय, रेडियो, नृत्य के हाव भाव फोन, विज्ञापन, नोटिस, संकेत भाषा, चित्र, मोबाइल, टीवी, मोबाइल संदेश, फैक्स, इंटरनेट, तार और इश्तहार। हमें इनको वर्गीकरण करना है। ऊपर लिखी चीजें एक तरफा भी हो सकती हैं और दो तरफा भी। जिन चीजों के जरिए एक तरफा संप्रेषण होता है उनके आगे ये वाला निशान लगाइए और दो तरफा संवाद की चीजों के आगे ये वाला निशान हमें लगाना है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। जानकारी, जो फोन है, फोन से हमें जानकारी, सबसे पहले हम इनको जो शब्द दिए गए हैं इनको हम जानकारी और भावनाओं में डिवाइड कर लेते हैं, फिर हम निशान की बात करेंगे। ठीक है, फोन, संदेश, फैक्स, विज्ञापन, नोटिस, टीवी, इश्तहार, इनसे हम अपनी जानकारी देते हैं। ठीक, अभिनय, मोबाइल, चित्र, तार, मोबाइल संदेश, संकेत भाषा, नृत्य के हाव भाव, इनसे हम भावनाएं पहुंचा सकते हैं एक दूसरे को। और यहाँ देखा जाए तो मोबाइल, तार और मोबाइल संदेश, इनसे हम जानकारी और भावनाएं दोनों पहुंचा सकते हैं। ठीक, आगे अब जैसे फोन है तो फोन में दो तरफा संवाद होता है, यानी कि एक तरफ दूसरा व्यक्ति होगा, एक तरफ आप होंगे, तभी आप फोन पर बात कर पाएंगे। संदेश एक तरफा होता है। फैक्स, विज्ञापन, नोटिस, टीवी, इश्तहार, ये सब एक तरफा संवाद इनमें होता है। अगला, अभिनय एक तरफा संवाद होता है, वो सिर्फ आपको बता रहा है, ठीक, एक्टिंग करके। मोबाइल संदेश, सॉरी मोबाइल, दो तरफा संवाद सेम, वही फोन और मोबाइल सेम ही चीजें लगभग होती हैं। चित्र भी, चित्रकार ने चित्र बना दिया और आपने वो देख लिया, जो संदेश आपने उसका वो पा लिया, एक तरफा संवाद हुआ। तार, मोबाइल संदेश, ये दो तरफा संवाद होते हैं, यानी कि आप जब कुछ संदेश या भावनाएं पहुंचेंगे दूसरी तरफ से उसका रिएक्शन होगा, वो भी दूसरा बोलेगा, दो लोगों का होना यहाँ जरूरी है। संकेत भाषा, यहाँ आपका एक तरफा संवाद होता है। दो तरफा संवाद उस कंडीशन में हो सकता है जब दूसरा व्यक्ति संकेत भाषा को समझने वाला और संकेत भाषा में ही उत्तर देने वाला हो। नृत्य के हाव भाव, ये एक तरफा संवाद होता है। चलिए अब आगे चलते हैं।
तुम्हारी डायरी। प्रश्न, डायरी लिखना एक निजी काम या शौक है। तुम अपनी डायरी किसी और को पढ़ने को देते हो या नहीं, यह तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है। कई व्यक्तियों ने अपनी डायरियाँ छपवाई भी हैं ताकि अन्य लोग उन्हें पढ़ सकें। ऐसी कोई डायरी खोजो, खोज कर पढ़ो और उनका कोई अंश कक्षा में सुनाओ। तो अभी तक तो हमने ऐसी कोई डायरी नहीं पढ़ी है और बच्चों को भी शायद अभी नहीं मिल पाएगी। तो आप इसके लिए पुस्तकालय इंटरनेट से कोई डायरी पढ़कर और उसका जो अंश आपको पसंद आए आप कक्षा में सुना सकते हैं। ये आपके लिए है पूरा। प्रश्न दो, अपनी डायरी बनाओ और उसमें खुद से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें लिखो। ठीक है, तो बस डायरी में मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ कैसे लिख सकते हैं आपको अपनी डायरी बनानी। मैं पांचवी कक्षा में पढ़ता हूँ। मुझे पढ़ना लिखना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मुझे सभी बहुत प्यार करते हैं। मैं पढ़ाई के साथ खेल कूद में भी आगे रहता हूँ। मैं अपने से बड़ों का आदर व छोटों से प्यार करता हूँ। सुबह जल्दी उठना और रात को जल्दी सोना मेरी आदत है। मैं रोज सुबह ईश्वर की वंदना और गुरुजनों को प्रणाम करता हूँ। ऐसा कुछ आप अपनी डायरी में लिख सकते हैं। अगला प्रश्न, डायरी में तुम अपने स्कूल के बारे में क्या करना चाहोगे? तो डायरी में स्कूल के बारे में क्या लिखोगे, कैसा लिखोगे, देख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। डायरी में हम अपने स्कूल के भवन, यहाँ होने वाली पढ़ाई तथा अपने शिक्षकों के बारे में लिखना चाहेंगे। ठीक है, एक के यहाँ से हम काट देते हैं, डबल आ गया है। आगे चलते हैं हम। तुम भी कल्पना करो। प्रश्न, दोस्तों के साथ बात करके अंदाजा लगाओ कि 50 साल बाद इसमें क्या क्या बदल जाएगा। जैसे फिल्मों में, गांव की हालत में, तुम्हारी परिचित किसी नदी में, स्कूल में। तो यहाँ मैंने अपने स्टूडेंट्स से चर्चा की, उनके जो आंसर हैं वो मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ। तो फिल्मों में आधुनिकता अधिक प्रयोग की जाने लगेगी व यह कम समय की हो जाएगी। गांव की हालत में काफी सुधार हो जाएंगे, गांव में भी सभी सुविधाएं उपलब्ध होने लगेंगी। हमारी परिचित नदी में जल स्तर कम हो जाएगा और इसका पानी भी दूषित हो जाएगा। स्कूल काफी विकसित हो जाएंगे और कॉपी पर काम कम हो जाएगा, शायद टैब आ जाए। आगे चलते हैं।
था, है, होगा। प्रश्न एक, असीमोव की कहानी 2155 यानी कि भविष्य में आने वाली, भविष्य में आने वाले समय के बारे में है। फिर भी कहानी में थे का इस्तेमाल हुआ है, जो बीते समय के बारे में बताता है। ऐसा क्यों है? तो ऐसा क्यों है? देखते हैं। कहानी में थे शब्द का इस्तेमाल भूतकाल की घटनाओं को बताने के लिए किया गया है, क्योंकि यह कहानी भविष्य के आधार पर लिखी गई है। प्रश्न दो, क, जब मुझे बहुत डर लग, लगा था, मैं छोटा था, इस शीर्षक से जुड़े किसी अनुभव का वर्णन करो। देख लेते हैं। जब मैं बहुत छोटा था तो मैं कमरे में अकेला नहीं रहता था, क्योंकि एक बार मैं कमरे में अकेला था तब एक अजीब सी आवाज सुनाई दी जिससे मुझे बहुत डर लगा। तभी से मैं अंधेरे कमरे में अकेले नहीं रहता। आगे। ख, तुम्हें मैं शीर्षक से एक अनुच्छेद लिखना है। अपने स्वभाव, अच्छाइयों, कमियों, पसंद नापसंद के बारे में सोचो और लिखो, या किसी मैच का आंखों देखा हाल ऐसा लिखो मानो वह अभी तुम्हारे आंखों के सामने हो रहा है। तो मैंने कुछ लिखा है, देख लीजिए। मैं सीधा साधा लड़का हूं, वह अपने से बड़ों की सभी बातें मानता हूं, साथ ही उनका आदर सम्मान भी करता हूं। मुझे बाजार का खाना पीना बहुत पसंद है, साथ ही मुझे खेलना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मुझे घर में अकेले रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैच का आंखों देखा हाल देख लीजिए। दर्शकों के मैदान में भीड़ है, बल्लेबाज गेंद खेलने के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा है। इधर गेंदबाज ने गेंद लेकर भागने लगा। गेंदबाज ने जैसे ही गेंद फेंकी, बल्लेबाज ने एक जोरदार हिट लगाया। गेंद सीमा रेखा की तरफ जा रही है और ये चार रन। इसके साथ ही बल्लेबाजी करने वाली टीम ने मैच जीत लिया है। सभी खिलाड़ी दौड़ते हुए आए और अपने बल्लेबाज की पीठ थपथपाने लगे। ठीक है, अभी हम आगे चलते हैं। घ, अगली छुट्टियों में तुम्हें नानी के पास जाना है।
वहां तुम क्या क्या करोगे, कैसे वक्त बिताओगे, इस पर एक अनुच्छेद लिखो। मैं अपनी नानी के घर जाऊंगा, वहां मैं अपने पुराने दोस्तों से मिलूंगा। मैं अपने नाना नानी के साथ बहुत सारी बातें करूंगा। मिठाइयां तथा दूसरी खाने पीने की चीजों का भरपूर आनंद लूंगा। ठीक है, आप इससे अच्छा और भी कोई बड़ा अनुच्छेद लिख सकते हैं। अब आगे देखते हैं। तुमने जो तीन अनुच्छेद लिखे हैं, तो हमने जो भी तीन अनुच्छेद लिखे हैं उनमें से पहले का संबंध उनसे है जो बीत चुका है, दूसरे में अभी की बात है और तीसरे में बाद में घटने वाली घटना का वर्णन है। इन अनुच्छेद में इस्तेमाल किए गए क्रियाओं को ध्यान से देखो। यह बीते हुए, अभी के और बाद के समय के बारे में बताती हैं। ठीक है, तो आप लिखिए और उन तीनों अनुच्छेदों की तुलना कीजिए। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सहपाठियों के साथ शेयर कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई भी यदि आपका सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में आमंत्रित है। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।